जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल Shiv Shanti Classes में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक क्लियर करने वाले हैं। तो आज का टॉपिक क्या है? स्थानीय मान निकालना। क्या निकालना? स्थानीय मान निकालना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक से एग्जाम में जो वनडे एग्जाम होते हैं ना, जैसे एसएससी हो गया, रेलवे हो गया, इन एग्जामों में हंड्रेड परसेंट एक, दो या तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आते हैं। ठीक, तो ये वीडियो है स्थानीय मान के बारे में। अगला वीडियो होगा जातीय मान के बारे में। तो इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो हम डालते रहते हैं, तो इस चैनल को विजिट जरूर कीजिएगा। मैं लास्ट में बताऊंगा कि आप कहां से हमारे और वीडियो कहां से देख सकते हैं। ठीक, तो इस चैनल का ही उद्देश्य है कि मैथ से डरना मना है। मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप छह महीने, छह महीने ही बहुत बोल दिया, आप अभी तक जितने वीडियो डले हुए हैं ना मेरे चैनल पे, उनको ही आप देख लेंगे ना, तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि आप मैथ से डरते नहीं हैं, आपका मैथ फेवरेट सब्जेक्ट हो जाएगा। ये मेरी गारंटी है। ठीक, आप पुराने वीडियो देख लीजिए और दो महीना आप मेरे को तीन महीना फॉलो कीजिए, यदि नहीं लगे तो फिर उसके बाद अनसब्सक्राइब करके चले जाइएगा। ये मैं दावे के साथ करके, मुझे अपने आप पर विश्वास है, कॉन्फिडेंस है, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है। ठीक, तो चलिए हम इस टॉपिक पे बात करते हैं, फिर हम लास्ट में बात करेंगे। जो बच्चे हमारी बातें सुनना चाहते हैं तो जरूर रुकेगा, पहले मैं स्थानीय मान के बारे में बता देता हूं। ठीक, तो देखिए आपको इस शब्द से ही समझ में आ रहा होगा स्थानीय मान। ठीक, क्वेश्चन पहले क्या है देखते हैं, छह चार नौ दो तीन। क्या है? छह चार नौ दो तीन। ठीक, ये क्वेश्चन है। अब इसमें छह चार नौ दो तीन, इसमें बताइए स्थानीय मान मतलब स्थान, जो भी नंबर है उसका स्थान कौन सा है वो हमें बताना होता है इसमें, कि किसी भी नंबर का स्थान कौन सा है। तो पहले हम स्थान कैसे जानते हैं, आपको पता होगा इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़। इसका भी वीडियो में बताया हो कि लास्ट तक शंख, पदम, अदम पदम जो भी होता है ना, वो सारी चीजें इसमें बताई गई है। तो देखिए सबसे पहले ये क्या होता है? इकाई। क्या होता है? इकाई। ये क्या होता है? दहाई, फिर सैकड़ा, फिर हजार, फिर हो गया क्या? दस हजार।
ये तो छोटे बच्चों का खेल है, लेकिन ये छोटे बच्चों का खेल नहीं है, क्योंकि देखिए पढ़ने के बाद तो लगेगा अरे ये था यार, पर जब पेपर में बिना पढ़े जाएंगे फिर पछताना रह जाएगा कि इतनी छोटी सी चीज मैं नहीं पढ़ के गया। और ये कोई नहीं पढ़ाता, आप कितनी भी बड़ी बड़ी कोचिंग ले जाओ ये कोई नहीं पढ़ाता है, और इसके क्वेश्चन आते हैं, आप बोलोगे तो मैं प्रूफ दिखा दूंगा। ठीक, तो देखिए हम बात करते हैं कि अब ये इकाई है, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, ये तो आपको समझ में आ गया कि कैसे गिनते हैं, हम इधर से गिनना शुरू करते हैं। तो अब क्वेश्चन कैसे आएगा इसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए जैसे तीन का स्थानीय मान बताइए, जैसे ये क्वेश्चन दे देगा, बोलेगा तीन का स्थानीय मान बताइए, तो तीन का स्थानीय मान क्या है? देखिए तीन तो है ही, अब स्थान कौन सा है इसका? स्थान है इकाई, इकाई मतलब एक, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? तीन। ठीक, अब ये जान लीजिए एक बार, इकाई मतलब एक, दहाई मतलब दस, सैकड़ा मतलब सौ, हजार मतलब हजार और दस हजार मतलब दस हजार, ये भी पता होगा आपको। तो देखिए अब दो का क्या हो जाएगा, दो तो है ही, गुणे दो मतलब किसमें है, दहाई अंक में है, तो दहाई मतलब दस, तो क्या हो जाएगा ये बीस। नौ किसमें होगा, नौ का स्थानीय मान क्या आएगा, नौ गुणे नौ किस स्थान पर है, ये है हमारे पास इकाई, दहाई और सैकड़े स्थान पर है, सैकड़े मतलब सौ, तो नौ का सौ से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, नौ सौ। मतलब कहने का क्या है कि नौ का स्थानीय मान क्या होगा, नौ सौ होगा। उसी प्रकार चार का स्थानीय मान क्या होगा, चार गुणे चार किस स्थान पर है, हमारे पास इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार स्थान पर है, और हजार का मतलब एक हजार, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, चार हजार। तो चार का स्थानीय मान चार हजार। छह का स्थानीय मान छह गुणे क्या है, दस हजार, तो दस हजार, तो क्या आ जाएगा ये साठ हजार। तो छह का स्थानीय मान क्या आ गया, दस, साठ हजार। तो मतलब क्या है, जिस नंबर का भी स्थानीय मान क्वेश्चन में पूछा जाए, क्वेश्चन में एक ही आएगा, पूरी तरह से नहीं आएगा। क्वेश्चन में सिर्फ इतना आएगा कि नौ का स्थानीय मान बताइए, उसमें ऑप्शन में रहेंगे नौ सौ, नौ हजार, नब्बे, नौ, ऐसे ऑप्शन में रहेंगे। तो आपको यदि पता होगा तभी आप निकाल सकते हैं, यदि नहीं पता था तो आप बताइए, निकाल बता सकते थे कि नहीं बता सकते थे। मान लीजिए यही क्वेश्चन आ गया छह चार नौ दो तीन, छह चार नौ दो तीन में क्वेश्चन कैसे आएगा वो देखिए, में नौ का स्थानीय मान बताइए। ऑप्शन हो जाएगा नौ, बी ऑप्शन होगा नब्बे, सी ऑप्शन होगा नौ सौ, डी ऑप्शन होगा नौ हजार। अब बताइए, यदि आपको ये चीजें नहीं पता होती अभी, मतलब इसके पहले नहीं पता थी या कि ये नहीं पढ़ के जाते, तो क्या आप इसमें आंसर लगा सकते थे? कभी नहीं लगा पाते आप। आप नौ लगा के आ सकते थे आप, ठीक। तो यहां से क्या पता चलेगा आप कैसे निकालते हैं, इसमें निकालते क्या हैं, नौ, नौ तो रहेगा ही, और स्थान निकालना है, स्थानीय मान निकालना है। तो स्थानीय मतलब नौ किस स्थान पर है, यह है इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़े स्थान पर है, सैकड़ा मतलब सौ, तो क्या हो जाएगा ये दोनों का मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा नौ सौ। तो इसका आंसर क्या होगा, नौ सौ। आया समझ में? उम्मीद करते हैं ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी आपको। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे आप, इस जगह पे क्लिक करेंगे तो आपको ऐसे दिखने लगेगा, ठीक, मतलब बेल आइकन दिखेगी आपको। बेल आइकन दिखने के बाद आपको इस बेल आइकन पर जब क्लिक करेंगे तो आपको इतने सारे ऑप्शन दिखेंगे, उसमें से आपको इस ऑल पर क्लिक करना है। जैसे ही ऑल पर क्लिक करेंगे और ऑल पर क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस दिखने लगेगा, मतलब जहां पे सब्सक्राइब लिखा था वहां पे बेल आइकन दिखने लगेगी। और वीडियो को लाइक करेंगे तो जैसे आप भरा भर जाएगा, ये खाली था तो वो भर जाएगा। तो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, इसका कोई चार्ज नहीं है। बस इससे होता क्या है कि आप शिव शांति परिवार में जुड़ जाते हैं और जब भी मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो, इंपॉर्टेंट वीडियो जब मैं अपलोड करता हूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाता है, ताकि उस इंपॉर्टेंट वीडियो से आप चूकते नहीं हैं। पहली बात। दूसरी बात, जिन बच्चों को और पुराने वीडियो देखने हैं और पुराने वीडियो में मैंने क्या-क्या इंटरेस्टिंग डाला है वो देखना है तो कहाँ से देखेंगे? आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है। तो बहुत सारे बच्चों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स ही नहीं पता कि कहाँ होता है। तो मैं बताना चाहूंगा कि जो यहाँ पे मोर का ऑप्शन दिख रहा है वहां पे आपको क्लिक करेंगे तो आपको ये बॉक्स दिखेगा। इस बॉक्स में देखते ही आप इस मोर पर क्लिक करते ही आपको ये सारी चीजें दिखेगी। तो जब आप नीचे जाते जाएंगे ना, ऐसे स्क्रॉल करते जाएंगे तो आपको सभी वीडियो दिखेंगे। उसमें से देखिए पहला वीडियो, दूसरा वीडियो, तीसरा वीडियो, बहुत सारे playlist हैं। तो पहले वीडियो में क्या है, एक से सौ तक का Square, मतलब आप सौ तक का Square बता सकते हैं। सौ तक का ही नहीं, आप एक सौ एक से एक हजार तक का Square बता सकते हैं। मतलब एक से एक हजार तक का Square आप दस से बीस सेकंड में बता सकते हैं। बहुत सारे बच्चों को तो बीस तक Square नहीं पता होता है। आप इस वीडियो देखने के बाद आप अपने दावे के साथ कह सकते हैं कि मुझे एक हजार तक का Square आता है।
ये आपको जादू लग रहा होगा, ये चैनल ही जादूगर का है, ये समझ लीजिए, मैथ का जादू। जब आप इस नाम पर क्लिक करेंगे ना तो आपको सबसे ऊपर लिखा हुआ दिखेगा, दिखाई देगा। इस नाम पर क्लिक करते ही सबसे ऊपर लिखा दिखाई देगा कि मैथ से डरना मना है। ठीक, तो आप तीन से मल्टीप्लाई का ट्रिक देखेंगे, दो से, फिर त्रिभुज और नीचे जाएंगे तो बहुत सारे आपको दिखाई दे देंगे। उसके अलावा आपको कमेंट बॉक्स में भी यही लिंक, जो आपको यहाँ लिंक दिखे थे वही लिंक आपको कमेंट बॉक्स में भी दिख जाएंगे। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना चाहते हो तो वहां जाके देख सकते हैं, और कमेंट बॉक्स में जा देखना चाहते हैं तो वहां से भी जाके देख सकते हैं। यहाँ भी आप रीड मोर में जाएंगे तो सभी के लिंक आपको दिख जाएंगे सामने, इन पे क्लिक करके आप जरूर देखिएगा। कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा कि ये वीडियो कैसी लगी, प्लस आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं और अभी आप किस क्लास पर हैं, मतलब क्या पढ़ाई कर रहे हैं, मतलब क्या कर क्या रहे हैं आप, इस बारे में जरूर बताइएगा। मैं जानना चाहता हूं कि मेरे जो यूट्यूब के जो हमारे दोस्त हैं, जो हमारे व्यूअर हैं, वो क्या करते हैं इस समय, वो मैं जानना चाहता हूं। ठीक, तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।